Welcome to digital GK classes. तो आज जो है हम cdp के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और जिसने भी इस क्वेश्चंस में 15 में से 15 या 14 भी अच्छ-, मतलब वो गेन कर रहे हैं तो उनकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। तो आप खुद को एनालाइज करना लास्ट में कि आपके 15 में से कितने सही हुए हैं, क्योंकि अगर आप 15 में से 15 14 कर ले रहे हो तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। आज के क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं और जो लोग पहली बार नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। यहाँ से आपको हर इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तैयारी कैसे करनी है, नोट्स कैसे बनाना है, क्लासेस जो है डेली चलती है हर सब्जेक्ट की। आप Telegram पर भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक मैंने comment box and description box में दिया हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में है एंड आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो वैसे आंसर करिएगा। क्वेश्चन क्या है, विकास के किस चरण, चरण में बहुत से हार्मोन संबंधी परिवर्तन होते हैं तथा अपनी पहचान की सक्रिय खोज पर बल देता है। आप सभी को पता है कि hormonal changes and active search for identity किसमें होता है, एडोलेसेंस, किशोरावस्था में होता है। तो ये तो आप सभी को पता है और ऐसे क्वेश्चन cdp में बहुत बार पूछा हुआ है, तो इसको हमेशा ध्यान रखना कि किशोरावस्था में ही हार्मोन चेंजेस होते हैं और खुद अपनी पहचान के लिए क्या करता है, सक्रिय खोज पर बल देता है। अगला क्वेश्चन दूसरा है, ये देखिए सेकंड क्वेश्चन है, एजर्शन और ये जो तर्क वाले क्वेश्चन है ना बहुत देखने को मिलेगा ऐसा। भाषा विकास केवल शैशवावस्था के दौरान होती है, केवल लिखा है, और इसीलिए केवल शैशवावस्था तक ही उपयुक्त उद्दीपन प्रदान करना चाहिए। इसमें आपको बताना है कि क्या चीज़ें सही हैं क्या गलत है। ये यहीं पर गलत हो गया, मैंने हमेशा बताया केवल वर्ड गलत होता है, केवल नहीं लिखा होता then हम समझते, बट ये केवल लिख दिया यहाँ पर भी केवल, कि केवल आपका शैशवावस्था में ही होगा, गलत हो गया। दूसरा देखिए, शुरुआती वर्षों के दौरान अनुभव किए गए नकारात्मक वातावरण का दीर्घकालिक प्रभाव नहीं होता है। मतलब अगर आप अभी बच्चे, कोई बच्चा है और उसको स्टार्टिंग में ही नेगेटिव एनवायरनमेंट दे दिया जाए तो इसका काफ़ी लंबे समय तक जो है इफेक्ट नहीं होता है। गलत लिखा है। आपने देखा होगा कि बचपन में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कभी नहीं इंसान भूलता है, वो ज़िंदगी भर लाइफ टाइम जो है वो हमें याद रहता है और कभी-कभी उसकी वजह से जो है बहुत सी चीज़ें हम नहीं कर पाते हैं, आप सब जानते ही हैं। तो ये गलत लिखा है कि इसका कोई प्रभाव नहीं होता है लॉन्ग टर्म तक, बिल्कुल होता है, इवन पूरी लाइफ से वो, वो दिमाग से निकलता नहीं है अगर कुछ नेगेटिव चीज़ें हुई होती हैं। तो दोनों का दोनों ही गलत है। तो इसमें क्या होगा, ऑप्शन नंबर 4 ए और आर दोनों ही गलत हैं। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ पर है कि डेवलपमेंट की बात हो रही है। मैंने आपको बताया था ना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से क्वेश्चंस बहुत आएंगे, उसके बारे में बताना है कि डेवलपमेंट के बारे में क्या चीज़ इसमें सही लिखा है। तो चलो देखते हैं। पहला देखते हैं कि विकास की गति में व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती हैं। यस, डेवलपमेंट जब होता है तो उसमें इंडिविजुअल जो है डिफरेंसेस होते हैं, क्योंकि हर इंसान क्या है, अलग है, ये एकदम सही है। दूसरा देखिए, और मैंने स्टार्टिंग से बहुत सी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी है, तो आज हम क्या करेंगे, जल्दी जल्दी से सारे आंसर्स निकालने की कोशिश करेंगे और यही हैबिट आपको एग्जाम में डालनी है और अभी से आपको प्रैक्टिस करनी है। दूसरा देखिए, संज्ञानात्मक विकास कॉग्निटिव डेवलपमेंट पूर्णतः अनुवांशिकता द्वारा निर्धारित होता है, पूरी की पूरी तरह से लिखा है, आंशिक रूप से होता है। यहाँ पे ये जो पूर्णतः वर्ड लिखा है ना, ये गलत है, पार्शियल होता है, क्योंकि आपका जो विकास होता है वो मैंने बताया है हेरिडिटी इनटू एनवायरनमेंट, इसका क्या है, गुणनफल होता है। तो इस वजह ये तो चलो सही था, बट ये गलत हो गया क्योंकि लिख दिया कि पूरी तरह से हमारे हेरिडिटी पे डिपेंड करता है। तीसरा देखिए कि विकास जो है वो पूर्व निर्धारित क्रम में होता है, क्या ये बात सही लिखा है? और फोर देखिए, विकास के सभी पक्ष जो हैं, पक्ष क्षेत्र परस्पर संबंधित होते हैं। यस, जो भी आप डेवलपमेंट का जितने भी जो क्षेत्र होते हैं वो एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। आप ऐसा नहीं कह सकते हो कि इसके वजह से हम जो है कोई भी चीज़ नहीं कर सकते, इस वजह से ये सही होगा। एंड एक बार इंग्लिश में भी दिखा देती हूँ, देखिए पहला तो सही है कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, बट दूसरा गलत है कि ये डिटरमाइंड होता है पूरी तरह से जेनेटिक्स पे। तीसरा देखिए, development of follows a predictable pattern, मैंने हमेशा बताया है कि प्रिडिक्ट किया जाता है, जब भी आए कि डेवलपमेंट का प्रिडिक्ट होता है। यस, जब आप क्लास में पढ़ रहे होंगे उस, उस टाइम पे अगर आप में से बहुत से लोग होंगे जिनको बहुत बार टीचर ने बोला होगा कि तुम बड़े होकर डॉक्टर बनोगे, इंजीनियर बनोगे, डांसर बनोगे, पेंटर बनोगे, जो लोग ड्राइंग वगैरह में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, तो यस ऑफकोर्स इसका प्रिडिक्ट किया जाता है। All domains of development are inter related. Domains मतलब डेवलपमेंट के जो सभी पार्ट्स होते हैं, सभी आयाम होते हैं, वो क्या होते हैं, एक दूसरे से संबंधित होते हैं। अगर आप यहाँ पर डांस सीख रहे हो, फिर आपने यहाँ पर कोई म्यूजिक सीखना स्टार्ट कर दिया, यहाँ पे आप पढ़ाई में बहुत अच्छे हो, तो क्या ये सारी चीज़ें अलग हो जाएंगी? नहीं, ये कहीं ना कहीं हमको जो है हेल्प करता ही है और एक दूसरे से क्या होता है, इंटर रिलेटेड होता है। समझ गए होंगे इंग्लिश में भी। तो क्या गलत था, बस ये गलत है। तो पहला, तीसरा, चौथा, option number three is right. Four, four question देखते हैं। वे गणितीय प्रश्न जो परिकल्पना परिस्थितियों से संबंधित हैं, हैं और बीजगणित कथन आलेखित करते हैं, प्रारंभिक पाठ्यचर-, पाठ्यचर्या का एक भाग है। इस विचार का आधार है कि किशोरावस्था के छात्र जो हैं कौन सा कार्य करने में सक्षम है। ये पूछा है। परिकल्पना का क्या मतलब होता है कि आप कोई भी चीज़ क्या कर सकते हो, इमेजिन कर सकते हो। अगर मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछूंगी तो आप सोच सकते हो उसके बारे में। तो परिकल्पना परिस्थितियों से संबंधित होता है, मतलब बच्चा जो है वो परिकल्पना हाइपोथेसिस उसके अंदर आ चुका होता है, वो खुद से सोच सकता है अगर उसके सामने कोई चीज़ नहीं है फिर भी। तो यही पूछ रहा है कि अगर ऐसी चीज़ें आ गई हैं तो इस विचारधारा का क्या है कि बच्चा जो है कौन सा काम करने में सक्षम हो गया है। तो वो क्या करने में सक्षम हो गया, अमूर्त चिंतन, जो चीज़ उसके बारे सामने नहीं है उसके बारे में भी बच्चा सोच सकता है, उसको ही तो बोलेंगे हाइपोथेसिस। अगर आपने जीन पियाजे की थ्योरी पढ़ी होगी उसमें डिटेल में लिखा है एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग बच्चे के अंदर आ चुकी होती है, डेवलप हो चुका होता है, जिसकी वजह से उसका hypothetical situations are a part of elementary curriculum. तो ये किस में होता है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं फाइव। पियाजे के अनुसार इनमें से कौन से चार तत्व जो हैं हमारे विकास को मतलब डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं? तो वो कौन सा है? परिपक्वता, क्रियाशीलता, सामाजिक अनुभव एंड संतुलता। यही है इसका right answer option number one हमको यहीं पर मिल गया है और ये चार तत्व आपको याद रखना है। एक बार मैं आपको इंग्लिश में भी दिखा देती हूँ, देखिए कौन कौन सा है। देखिए मैचुरेशन है, एक्टिविटी है, सोशल एक्सपीरियंस एंड एंड इक्विलिब्रेशन है। इसको आप निमोनिक्स बना सकते हैं एम ए एस ई, हमेशा याद रखना। और ये आता है क्रम में लगाने पे, इनके जो चार तत्व हैं जो इनको जो विकास को प्रभावित करते हैं ये पूछता ही है, और एक भी मिस कर देगा तो आप जो है गलत कर देंगे। तो इसको ट्रिक से याद रखो, M A S E, M से हो गया मैचुरेशन, ए से हो गया एक्टिविटी, और एस से हो गया सोशल एक्सपीरियंस, और ई से क्या हो गया इक्विलिब्रेशन। तो आप इसको याद रखेंगे, कभी भी भूलेगा नहीं। ये क्या है, पियाजे के अनुसार चार तत्व हैं जो हमारे डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं, एम ए एस ई, हमेशा याद रखना। अब चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। ले वाइगोत्स्की व जीन पियाजे के सिद्धांतों में मुख्य भेद क्या है? अगर आपने पढ़ा हो तो इनके जो हैं, जो इनके थ्योरीज हैं उसमें एक मुख्य डिफरेंस है, मुख्य जो है डिफरेंस है वो क्या है, तो चलो देखते हैं। पहला क्या है कि बच्चों के अर्थ रचना की प्रक्रिया में भूमिका, वस्तुनिष्ठ रचनात्मक, ये नहीं है कोई भेद। दूसरा देखते हैं, बच्चों को सक्रिय निष्क्रिय कार्यकर्ता के रूप में देखना, नहीं, दोनों ने ही एक्टिव देखा है। तीसरा देखिए, भाषा व सोच के बीच संबंध, यस, क्योंकि आपको पता है कि भाषा को किसने वैल्यू दिया है, वाइगोत्स्की ने बोला है कि बच्चे भाषा से उनकी लर्निंग होती है, बट पियाजे ने क्या बोला कि बच्चा जो है वो स्टेजेस में सीखता है, बच्चा जो है सोच सकता है। इवन पियाजे ने तो ये तक बोला है कि बच्चा भी उतना ही अमाउंट में सोचता है जितना हम बड़े लोग सोचते हैं, उतना ही सेम होता है, बस उसका क्या होता है काइंड अलग होता है, डिफरेंट होता है, अमाउंट सेम होता है। उन्होंने सोच को बोला है, तो दोनों की यही चीज़ें हैं और दोनों में यही मुख्य भेद है, तो option number three is right. अब चलते हैं सेवन क्वेश्चन पे। देखिए ले वाइगोत्स्की का विकास था, अगर आपने ले वाइगोत्स्की की थ्योरी पढ़ी होगी तो आप ये आराम से कर लेंगे। इनका क्या विकास विश्वास था कि पहला देखो कि पहली बात इनकी थ्योरी का नाम याद रखना, सोशियो कल्चरल सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। कई बार पूछा है, इन्होंने संस्कृति को महत्व दिया है, बोले हैं कि भाषा के माध्यम से बच्चा सीखता है, प्राइवेट स्पीच, ये सारी चीज़ें जो है डिटेल में लिखी हुई हैं। मैं इस पर एक थ्योरी का जो है छोटा सा वीडियो लेकर आऊँगी जिसकी वजह से आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो देखो इसमें लिखा है कि क्या विश्वास था उनका, शिक्षा का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों की स्मृति में तथ्यों को ठूसना है और विद्यार्थियों को याद करना है। तथ्य बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। इवन इन्होंने तो बोला था कि ये क्या बच्चे जो है इंटरेक्ट, अंतःक्रिया के माध्यम से सीखते हैं।
दूसरा देखिए, बच्चे मुख्यतः अकेले काम करके और संज्ञानात्मक अवधारणाओं की खोज करके सीखते हैं। बिल्कुल भी नहीं, इन्होंने तो स्कैफोल्डिंग की बात की है कि बड़े सपोर्ट करते हैं, मोर नॉलेजेबल अदर्स एमकेओ की बात की है, तो ये भी गलत हो गया। तीसरा, अधिगम संरचनात्मक और साथ ही साथ सहयोगात्मक प्रक्रिया है। और फोर देखिए, अधिगम मुख्यतः तब होता है जब बच्चे किसी प्रतिक्रिया से कोई उद्दीपक जोड़ते हैं, ये भी गलत। इसका राइट आंसर क्या है? इनका विश्वास था कि जो लर्निंग होती है वो संरचनात्मक होती है और साथ ही साथ सहयोगात्मक प्रक्रिया है। सहयोगात्मक मतलब अगर आप कोई चीज़ नहीं सीख रहे हो तो कोई आपसे बड़ा या जिसको पता है वो आपको थोड़ा सा बस सपोर्ट दे देगा तो आप उस काम को कर लेंगे। ये तो इन्होंने बोला ही है, तो इसलिए ये राइट है। अब हम ये देखते हैं एट, यही तीन थ्योरी आपको देखने को मिलेंगी, लॉरेंस कोलबर्ग, पियाजे एंड वाइगोत्स्की। अब लॉरेंस कोलबर्ग के विषय में कौन सा विकल्प सही है, तो चलिए हम देखते हैं। पहला है कि वे पियाजे के सिद्धांत को उद्धृत नहीं करते थे, गलत है, उद्धृत करते थे, यहाँ पर नहीं वर्ड लिख दिया है और हमसे सही वाला पूछा है। वे नैतिक विकास के छह स्तरों को दो चरणों में समेट देते थे, नहीं, इन्होंने थ्री जो है आपको पता है ये थ्री स्टेज और सिक्स लेवल दिए हैं, तो ये दो चरणों में कहाँ, वो तो थ्री चरण है ना इनके, तो ये यहाँ पर गलत हो गया। उन्होंने बच्चों को हिंज की दुविधा की काल्पनिक स्थिति देकर शोध किया है। अगर आपने पढ़ा होगा तो इन्होंने किया है, हिंज की दुविधा के बताया है कि वो जो बीमार थी उसको स्थिति में क्या करना चाहिए था, उसने चोरी की है दवाई, ये सारा डिटेल में आपने पढ़ा ही होगा। तो यही चीज़ था, इसी के ऊपर उन्होंने क्या किया है, एक्सपेरिमेंट किया, शोध किया है, रिसर्च किया है। Option number three is right. किस पर? हिंज की दुविधा पर। और ये हमको यहीं पर आंसर मिल गया है, बिल्कुल यही किया इन्होंने। फोर देखते हैं, उनका मानना है कि संज्ञानात्मक विकास क्रम में लड़के और लड़कियों में नैतिकता का विकास भिन्न भिन्न होता है। बिल्कुल भी नहीं, इनका ऐसा कुछ नहीं मानना था। Option number three is right. Nine class nine देखते हैं। ये देखिए, एक प्रगतिशील कक्षा में अध्यापक को क्या करना चाहिए, मतलब एक जो है प्रोग्रेसिव क्लासरूम है तो वहाँ पर एक टीचर को जो है क्या करना चाहिए, तो चलिए देखते हैं। पहला लिखा है कि उपदेशक होना चाहिए, वह सदा कक्षा को नियंत्रण में रखना चाहिए। कि आप क्या करो, एकदम डांट के फटकार के रखो, एकदम उनको कंट्रोल में करो। क्या ऐसा करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं, ये गलत हो गया। दूसरा देखिए, छात्रों के पूर्व ज्ञान व अनुभवों को महत्व देना चाहिए। यस, हमें हमेशा ये करना है, हमें बच्चा जो पहले सीखा है, जो उसका एक्सपीरियंस है, उसको रिस्पेक्ट देना है। ये लिखा है केवल बाह्य उत्प्रेरण पर बल देना चाहिए। गलत है कि आप क्या करो, केवल जो है एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन पे ही उस जो है फोकस करो। और ये केवल वर्ड है ना, ये अपने आप में ही नेगेटिव वर्ड है, नेगेटिव टैग वर्ड है। फोर देखिए, छात्रों को आलोचनात्मक तरीके से सोचने पर प्रोत्साहित करना चाहिए। यस, इसका मतलब होता है क्रिटिकल थिंकिंग। जितना ज़्यादा आप बच्चों को मोटिवेट करेंगे ना क्रिटिकल थिंकिंग के लिए, कि खुद से सोच सके, बहुत अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा बच्चा सीखता है। तो देखिए गलत कौन कौन सा, हमारा सही क्या हुआ है, ये पहला तो गलत हो गया, दूसरा एंड फोर, तो ऑप्शन नंबर टू जो है राइट है। कितना आसानी से देखिए आंसर मिल गया।
अब ये है टेन क्वेश्चन, मूल्यांकन को क्या सूचित करना चाहिए। अब ये मूल्यांकन आपको पता ही है ना क्या होता है, assessment should do reported in such a manner that, किस मतलब मैनर में इसको रिपोर्ट करना चाहिए, क्या सूचित करना चाहिए। मूल्यांकन आप किसका करते हो, बच्चे का कर, बच्चों का करते हो, खुद का भी हम करते हैं मूल्यांकन, तो को क्या सूचित करना चाहिए यही पूछा है। वह कार्य जो विद्यार्थी नहीं कर सकता, क्या मूल्यांकन आप इसलिए करेंगे कि जो ये काम कौन सा है जो बच्चा ना करे, तो ये तो गलत है, हम इसलिए थोड़ी ना मूल्यांकन करते हैं। दूसरों की तुलना में विद्यार्थी का प्रदर्शन, क्या आप कंपेयर करने के लिए मूल्यांकन करोगे कि वो बच्चा ज़्यादा अच्छा है ये कमज़ोर है, ये भी नहीं करते हैं। तीसरा, विद्यार्थी क्या और कैसे सीख रहा है का विस्तृत ब्यौरा, जैसे कि आप पोर्टफोलियो बनाते हैं उसमें डिटेल में लिखा होता है कि बच्चा क्या सीख रहा है, क्या नहीं सीख रहा है, क्या गलत है उसके, ये है, ये इसमें राइट है। फोर देख लेते हैं, उपयुक्त उपनाम जैसे मंद बुद्धि, कुशल बुद्धि इत्यादि से विद्यार्थी का उल्लेख, ये तो एकदम गलत है कि आप क्लास में बैठ जाओ, कोई बच्चा थोड़ा सा बोल रहा है अच्छा खासा तो आप उसको लो तुम बहुत तेज हो, और कोई बच्चा नहीं बोल पा रहा है, कोई किस दिक्कत है उसे, तो आप क्या बोलो उसे कि तुम एक नंबर के क्या हो, पुअर हो, मंद बुद्धि हो, एकदम गलत है। इसका सबसे सही क्या है, ऑप्शन नंबर थ्री, कि बच्चे जो हैं क्या और कैसे सीख रहे हैं। इलेवन क्वेश्चन है एनईपी से क्वेश्चन, जो कि हर सब्जेक्ट में आपको देखने को मिलेगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रस्तावित समग्र 360 डिग्री बहुआयामी उन्नति पत्र को क्या दर्शाना चाहिए, और ये मैंने आपको कराया भी है कि ये जो 360 डिग्री का मतलब क्या होता है, उन्नति पत्र को क्या दर्शाना चाहिए, यही चीज़ इसमें लिखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं। पहला देखिए, विद्यार्थियों के प्रदर्शन की दूसरे प्रदेशों में विद्यार्थियों के अंकों से तुलना करना। जहां पर भी ये तुलना वर्ड आए ना, तुरंत उसको गलत कर देना। हमको कभी भी बच्चे को ग्रेड और उस पर टैग नहीं लगाना है। दूसरा देखिए, विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक, भावात्मक व मनोगत्यात्मक आयामों में प्रगति, यस ये राइट है। तीसरा देखिए, विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक क्षमताओं के अनुसार सही पहचान कर आठ बिंदु श्रेणी पैमाने पर नामांकन। कि आप क्या करो, बच्चा का जो कॉग्निटिव मेंटल है उसको क्षमताओं को उसके अनुसार, उसके अनुसार आप क्या करो, सही पहचान कर आठ बिंदु दे दो और उसी पर क्या करो, उनको नामांकन कर दो, नामांकित कर दो, जैसे कि हम क्लास में कई बार ऐसा करते हैं। फोर देखिए, विद्यार्थी की अवधारणाओं में कमियां जिन पर अभिभावकों को मेहनत करनी है। हमें कभी भी बच्चा अगर नहीं पढ़ रहा है तो ये नहीं कहना है कि तुम्हारे घर वाले तुम्हें नहीं पढ़ाते हैं, तुम्हारे घर का माहौल ऐसा है, खुद से पढ़ाना है। कभी भी ऐसे पेरेंट्स को नहीं कहना है कि आप जो है इस चीज़ पे फोकस कराइए, बच्चा जो है आपका पढ़ नहीं रहा है। तो क्या था, 360 डिग्री बहुआयामी उन्नति पत्र को क्या दर्शाना चाहिए, क्या होता है इसमें, बच्चा का जो है संज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोगत्यात्मक आयामों में प्रगति। इंग्लिश में देख लीजिए इसको क्या बोलते हैं, progress of the learners in the cognitive, affective and psychomotor domains. मतलब सारी चीज़ें जो हैं उस वही क्या होता है, 360 डिग्री बहुआयामी दिखाता है। किसके अनुसार, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में। समझ गए होंगे आप। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेल्व।
पाठ्य पुस्तकों में स्त्रियों का केवल नारीवादी विशेषताओं जैसे पालन पोषण व देखभाल करने वाली संवेदनशील के रूप में चित्रण किया गया है। ये किसका उदाहरण है कि एक बुक में जो है फीमेल है वो क्या कर रही है, बच्चों का पालन पोषण कर रही है, उनका देखभाल कर रही है, ऐसे ही उनको ऐसे दिखाया गया है। तो ये किस चीज़ का उदाहरण है? स्त्रियों की जन्मजात क्षमताओं के चित्रण है कि जो अगर कोई लड़की अगर पैदा होती है तो उसका वहीं फिक्स हो जाता है कि उनको पालन पोषण देखभाल ही करना है। ये इस चीज़ का उदाहरण है। जन्मजात मतलब यही होता है कि इनके अंदर जन्मजात ऐसी क्षमताएं होती हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। उदाहरण बस हमसे पूछा है तो वही देखते हैं। जेंडर पक्षपात है, जेंडर समानता है या फिर जेंडर समता है, ये क्या है? पक्षपात है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं bias, gender bias. Gender bias कहीं पर भी आपको पाठ्य पुस्तकों में अगर केवल जो है ऐसी चीज़ें लिखें कि एक महिला है वो पालन पोषण कर रही है, देखभाल कर रही है, तो ये क्या चीज़ दर्शाता है? जेंडर पक्षपात को। Option number two is right. Thirteen question देखते हैं। विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन का आकलन किस प्रकार किया जा सकता है? ये समालोचनात्मक जो है ना, क्रिटिकल थिंकिंग इतना पूछता है CTET, क्योंकि क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब ही होता है कि जिस क्वेश्चन में बच्चे को सोचना पड़ जाए, समझना पड़ जाए, उसे ही बोलते हैं। तो किस प्रकार किया जा सकता है, चलिए देखते हैं। उनकी प्रत्यास्मरण की योग्यता के परीक्षण द्वारा कि बच्चा जो है कितना ज़्यादा याद कर सकता है, एकदम गलत। उनके विवेचनात्मक कौशलों के विश्लेषण द्वारा, उनकी नकल करने की प्रगति की की गति की माप पर कि बच्चा जो है नकल कर ले, बस आपने ब्लैक बोर्ड पे लिखा और बच्चा उसको एक मिनट में सब उतार दे अपनी कॉपी में, बिल्कुल भी नहीं। फोर देखिए, उनकी वर्तनी की परिशुद्धता की गणना द्वारा, मतलब बच्चा कोई बहुत बढ़िया उसका प्रोनाउंसिएशन है उसके अकॉर्डिंग करेंगे, और कुछ बच्चे जो सही से नहीं बोल रहे हैं इसका मतलब वो नहीं सीख रहे हैं, ये भी गलत है कि आप जो है वर्तनी के हिसाब से नहीं करते हो आकलन, आप किस पे करते हो? उनके विवेचनात्मक कौशलों के विश्लेषण द्वारा, मतलब analysing their interpretation skills. Interpretation skills का मतलब कि ये अगर आपके अंदर जो है समालोचनात्मक चिंतन, क्रिटिकल थिंकिंग है, तो वहाँ पर आप क्या करते हो, अगर कोई प्रॉब्लम्स मैं आपको दूंगी तो आप उसका केवल एक साइड नहीं देखोगे, उसको हर तरीके से सोचोगे इसको कैसे कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं, इसे ही बोलते हैं इंटरप्रिटेशन स्किल्स। बहुत लोगों के अंदर ये स्किल्स होता भी है कि उनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम होगी तो वो उसके चार पांच सोल्यूशंस एकदम फटाफट सोच लेते हैं। Option number two is right. और ये हमारा फोर्टीन क्वेश्चन, और लास्ट में आपको बताना है आपके कितने स्कोर आए हैं, और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, यहाँ से आपको बहुत सपोर्ट मिलने वाला है CTET से रिलेटेड। फोर्टीन क्वेश्चन, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को प्रभावित नहीं करता है? यहाँ पर देखिए, ध्यान दीजिएगा, नहीं वर्ड आ गया है, तो चलो देखते हैं।
अनुक्रिया उद्दीपन संबंध, पाड़ मतलब स्कैफोल्डिंग, भाषा, सामाजिक अंतःक्रिया, आपका आंसर तुरंत निकल गया क्योंकि इन्होंने इन तीनों की बात की है कि स्कैफोल्डिंग बच्चों को देना है जहां उसको ज़रूरत हो, लैंग्वेज से बच्चा सीखता है, समाज से इंटरेक्ट करके बच्चा सीखता है, बट इन्होंने इसकी बात नहीं की है, अनुक्रिया उद्दीपन संबंध जिसे बोलते हैं स्टिमुलस रिस्पॉन्स एसोसिएशन, इसकी बात इन्होंने नहीं की है। तो ये जिसने थ्योरी पढ़ा होगा वो आराम से कर लेगा। और ये है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। बुद्धिमत्ता के समकालीन सिद्धांतों जैसे कि हावर्ड गार्डनर द्वारा दिए गए सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है। ये देखिए हावर्ड गार्डनर से क्वेश्चंस एकदम कंफर्म है। इन्होंने मल्टीलिंग्विज्म मतलब बहुभाषिकता, सॉरी बहुबुद्धि, जिसमें बहुत सारी इंटेलिजेंस की इन्होंने बात की है। और आपने देखा होगा, अगर इनकी थ्योरी आपने पढ़ी होगी कि इन्होंने नेचुरलिस्टिक हो गया, लिंग्विस्टिक हो गया, ये सारी चीज़ें इन्होंने बताई हैं। तो उन्हीं के इन्हीं के बारे में बताना है कि जो हावर्ड गार्डनर द्वारा जो उन्होंने सिद्धांत दिया है बुद्धि के बारे में, इसमें से कौन सा सही नहीं है। तो चलिए देखते हैं। पहला लिखा है कि बुद्धिमत्ता को मानकीकृत मतलब एक जो स्टैंडर्डाइज्ड जो टेस्ट होता है उसके द्वारा इसको सटीक रूप से बतलाया जाता है। इन्होंने बिल्कुल भी ऐसा नहीं बोला है कि आप एक मानक जो है फिक्स कर दो टेस्ट, ये तो यहीं पर गलत हो गया, लेकिन हमसे नहीं वाला पूछा है तो हमारा आंसर मिल गया। दूसरा देखिए, बुद्धिमत्ता के अंतर्गत कई स्वतंत्र बुद्धियाँ आती हैं। अभी जो मैंने आपको बताया, लिंग्विस्टिक हो गया, नेचुरलिस्टिक हो गया, बहुत सारे इंटरपर्सनल, इंट्रापर्सनल, ये सारे क्या है, इंटेलिजेंस ही तो है, इसकी बात इन्होंने की है, ये एकदम सही है। तीसरा देखिए, बुद्धि आनुवांशिक व पर्यावरणीय कारकों के जटिल परस्पर क्रिया का परिणाम है। Yes of course, heredity and environment, ये इन्होंने बोला है। प्रेरक परिवेश प्रदान करके बुद्धिमत्ता को बढ़ावा दिया जा सकता है। हाँ यस, अगर अच्छा आपको एनवायरनमेंट मिलेगा तो वहाँ पे इंटेलिजेंस को क्या कर सकते हैं हम, बढ़ा सकते हैं। तो इसमें से गलत क्या है, ऑप्शन नंबर 1। देख लीजिए क्या चीज़ें नहीं होंगी। इंटेलिजेंस कैन बी एक्यूरेटली, मतलब एकदम एक्यूरेट आपको प्रिडिक्ट करना है बाय एडमिनिस्ट्रेटिंग स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट। और ये जो स्टैंडर्डाइज्ड जो टेस्ट है ना, कहीं पर भी अगर आ जाता है कि आपको बच्चों का क्या करना, मानक परीक्षण करना, स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट, वो यहीं पर क्या होता है, गलत हो जाता है। तो ये भी मैंने आपको बता दिया। ये वर्ड ये क्या होता है, ये टैग वर्ड्स ही हैं। तो ये थे आज के हमारे cdp के क्वेश्चंस, और आप, I hope आपको इससे बहुत हेल्प मिली होगी और आप बहुत अच्छा पढ़ाई कर रहे हैं। बस ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहिए मेरे साथ, तो आपका ctet जो है 100% क्लियर हो जाएगा। Thanks for watching.